आप सबका मैं विवेक बिंद्रा, इंटरनाशनल मोडिवेशन स्पीकर, लीडर्शिप कंसल्टेंट और बिजनस कोच आप में से बहुत लोग मुझसे काफी दिनों से पूछ रहे थे कि बिटकोईन के विशे में केस्टेडी दीजिए तो क्विकली कुछ थोड़ा सा मैं आपको अपना पर्सपेक्टिव देना चाहता हूँ बिटकोईन पे सारे बिजनस कंसल्टेंट से मैं मिलता हूँ लगबग सारे ही बड़े कॉर्परेट्स देश में मेरे ओलरी क्लाइंट्स हैं जो भी बड़ा आप बिजनस ग्रूप देखते हैं वो मेरा क्लाइंट है इतने सब लोगों से मिलने के बाद कुछ बेसिक चीज़े हमने समझी इन्वेस्मेंट या बिजनस ये वो चीज होती है जिसमें आपका इंफ्लूएंस होता है जिस चीज़ में आपका इंफ्लूएंस ही नहीं है जिस पर आपका प्रभाव ही नहीं है उसको आप इंवेस्मेंट नहीं कह सकते हैं जिसको आप इंफ्लूएंस करके बदल नहीं सकते हैं उसको इंवेस्मेंट नहीं कहते हैं बिटकोईन कुछ ऐसा ही है Digital Currency Group के Global CEO Barry Silbert इनका खुद का मानना है के Cryptocurrency ये Highest Risk और Highest Return की इंवेस्मेंट है इससे ज़्यादा रिस्क किसी में नहीं है और इससे ज़्यादा रिटर्न भी किसी में नहीं है देखिए इसी लाइन में ना बहुत कुछ मीनिंग छुपा हुआ है इस Cryptocurrency बिटकोईन के अंदर मोटा मोटा आप एक बात समझ लें कोई भी इंवेस्मेंट ऐसी है अगर जिसका daily fluctuation 30% से ज़्यादा है अगर कोई ऐसी इंवेस्मेंट है जो 30% से ज़्यादा उपर या नीचे जाती है एक ही दिन के अंदर इसका मतलब बहुत ही अंसेफ इंवेस्मेंट है आप अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि Warren Buffet जो बहुत ही seasoned investor है वो 2014 में ही बोच चुके थे कि Bitcoin एक धोका साबित हो सकता है आपके लिए एक मिराज है Warren Buffet कहते है The idea that it has some huge intrinsic value is just a joke in my view उनके हिसाब से people are not buying into the value of substance they are buying into the value of hype यह बस hype बढ़ रहा है इसलिए लोग उसको खरीद रहे है actual genuine force ये किसी को नहीं पता कि Bitcoin बढ़ता कैसे है जब तक किसी चीज़ को आप influence नहीं कर सकते हैं उसमें investment खत्रा ये एक blind child है कमान क्या है blind child आपको कुछ दिख नहीं रहा कि क्या होने वाला है लेकिन एक पान वाला एक cigarette वाला एक नाई एक मोची हर आदमी Bitcoin खरीदने को थे क्योंकि सब खरीद रहे हैं उसको पता कुछ नहीं है क्योंकि Bitcoin अगर आप अपनी माता पिता को समझा नहीं सकते कि Bitcoin है क्या आप अपने अगर पडोसी को नहीं समझा सकते Bitcoin है क्या दो line में आपको क्या है Bitcoin एक ऐसे algorithms पर चल रहा है जिनकी understanding बहुत कम लोगो यह लगबग है इसको आप influence नहीं कर सकते हैं मोटा मोटा बात समझे है जो चीज आपके control या आपके influence में नहीं है उस पे invest करना ये एक blind चाल है investment की सबसे seasoned company Berkshire Hathaway इसके vice chairman Charlie Mewinger शुरू से एक बात बोल रहे है ये एक plague एक बिमारी की तरह है इससे बच के रहना ये बिमारी जितना जादा फैलेगी उतने लोगों को अपने चपेट में लेके खतम करेगी जादा दूर क्यों जाएं इंदुस्तान में आ जाते हैं राकेश जुन जुन वाला जो सबसे seasoned investor हमारे देश के आप सब जानते हैं उनको वो बोल रहे है मुझको समझ नहीं आ रहा why people and investors are getting crazy about bitcoin उनके हिसाब से bitcoin का कोई आधार नहीं है तो लंबा टिके का कैसे जिसका कोई foundation ही नहीं है लंबा टिके का कैसे basically bitcoin एक exchange के medium की तरह शुरूआ था और आज investment बन गया है सब के लिए लेकिन ये investment एक virtual investment है ये actual investment नहीं है actual और virtual investment में बड़ा फरक है क्योंकि ये virtual investment है तो इसकी growth और इसके slump के पीछे कोई calculation और predictability लगभग नहीं है अब calculation और predictability ना हुने के कारण इसकी blindness और जादा बढ़ जाती है Benjamin Graham इनके बारे में आप जानते हैं दुनिया के सबसे रईस investor उनके mentor इनको वोड़ते है father of value investing इन्होंने शुरू में ही bitcoin के बारे में production बहुत साल पहले दे दी थी कि ऐसी currencies कहीं लोगों को धोके में लेके डूबेंगी चुकि इनकी long term value proposition एक्जिस्स नहीं करती है हाँ bitcoin में investment किया जा सकता है ध्यान दीजिए मैं ऐसा नहीं है आप सोचे कि मेरी case study में bitcoin के खिलाफ हूँ bitcoin के मैं खिलाफ नहीं हूँ मैं आप कोई calculation देना चाहता हूँ किया आपके लिए bitcoin ठीक है या नहीं है bitcoin उनके लिए ठीक है जिनके पास personal disposable income बहुत बड़ी है क्या मतलब हुआ personal disposable income मतलब आपके पास वेर्थ का extra बचा हुआ बहुत सारा पैसा पड़ा हुआ है जो इसको फेंक के आप जा सकते हो अगर आपके पास ऐसा काफी सारा पैसा है तो आप bitcoin में डाल सकते है चुकि ये बहुत तेज उपर बहुत तेज नीचे जा सकता है जो actual investments होती उनमें predictability जादा है इसमें predictability कम होने के करण इसमें अगर आप जल्दी से बाहर आना चाहते हैं एक साल बाद अगर आपको बाहर आना है तो इसमें कठना ही हो जाएगी एक साल बाद क्या होगा किसी को कुछ नहीं पता लेकिन आज अगर आप इसको daily सुबेश शाम monitor करते हैं तो ठीक है वो भी तब जब आपके पास कुछ बड़ा extra amount जिसको पूरी तरह खोने पर भी आपको दुख नहीं होगा तब bitcoin आपके लिए ठीक है अमिताब बच्चन जी का भी पैसा bitcoin में बहुत तेज अचानक बड़ा बहुत तेज अचानक घटा यह जो बहुत तेज बड़ना और बहुत तेज घटना जो है ना इसको अच्चुली investment नहीं बोलते हैं इसको gambling बोलते हैं समझने के लिए थोड़ा comparison ले लेते हैं एक है virtual investment एक एक actual investment virtual में हम ले रहे हैं bitcoin को actual में ले रहे हैं चाया आपका debt fund आपका equity का fund आपके gold, आपके share, आपकी property आपके बाकी सारी FDP, PF, इसलेक्टरा जितनी भी तरह की investments हैं इनको हम actual मानते हैं इसको virtual मानते हैं actual और virtual में फरक यह है actual थोड़ा lazy है, थोड़ा slow है लेकिन predictable है यह बहुत fast है, unpredictable है और बड़ा volatile है दोनों में बड़ा अंतर है एक ही करके छोड़े-छोड़े comparison देखते हैं एक दिन 19,000, अगले दिन 12,000 उसके अगले दिन 15,000 तो यह जो sharp उपर नीचे जाना यहां से यह परणा चलता है कि यह investment है ही नहीं यह तो gambling है लेकिन इधर दूसरी तरफ उसमें पर अच्छोर investment पर आप dependability डाल सकते हैं आप अपने बच्चों के लिए अपनी बेटी के लिए bitcoin खरीद के हंजी रख सकते हैं आपको plan करके रखना पड़ेगा सोच के तयार रहना पड़ेगा कि यह पूरी तरह 0 भी हो सकता है क्या हाँ पूरी तरह 0 भी हो सकता है ऐसा नहीं कि हो जाएगा हो सकता है novel concept है नया है limited track record है low credibility है पुराना concept है stable है detailed track record है higher credibility है bitcoin में आपको tax benefit ना investment के पहले मिलता है ना investment के बाद मिलता है लेकिन इधर जो actual investment है इनमें बहुत सारी investment है जिनमें tax benefit आपको पहले भी और बाद में भी दोनों level पर मिलता है और बाद का मतलब है जो आपको return मिलता है वो भी tax free होता है जिसे जितने भी equity based investments है सब tax free returns है यह थोड़ा एक फरक आपको यहाँ पैसा बचा नहीं सकते सरकार इदर से सरकार सब ले जाएगे आप से आगे चलके यहाँ सरकार आपको encourage कर रही है इदर सरकार discourage करेगी जानते हैं क्यों क्योंकि bitcoin का इस्तेमाल black market में हो रहा है यहाँ money laundering में हो रहा है hackers इसका इस्तेमाल कर रहे हैं terrorist कर रहे हैं जितनी भी आपराधिक illegal activities tax evasion की activity यह सब bitcoin में की जा सकती है लेकिन यह सरकार की regulation में सरकार की निगरानी में तो इदर जो भी actually जो bitcoin का lend देने ना यह सरकार के पेट पे लात मारने जैसा है क्योंकि आप सरकार से उनकी tax की income उनकी सरकार की कमाई आप सोच रहे हैं कि सरकार को ठोक दे पैसा हम अकेले कमा ले यह है bitcoin लेकिन इदर आप भी कमाते हैं सरकार भी कमाती है इसलिए इसको सरकार encourage करेगी support करेगी इसको तो ये तो दुश्मन है सरकार की तो किसी भी दिन sovereign support इदर कभी नहीं मिलेगा आपको इदर sovereign support रहेगा यहाँ पे आपको सरकार मदद करेगी encourage करेगी इदर नहीं अच्छा जैसे की bitcoin purely digital है तो पहले भी ऐसा हो चुका है कि hackers ने आपके accounts में जाकर hackers बड़े तेज होते हैं वो जाके आपके account में उसको hack कर सकते हैं लेकिन इदर bitcoin के case में कोई बीच में third party नहीं है अब लेकिन hack तो कुछ भी हो सकता है banks भी हो सकते हैं आपके credit card भी हो सकते हैं debit card भी लेकिन बीच में third party involved है बीच में government हैं बीच में banks हैं तो यहाँ पर क्या है अगर गलती से आपके credit card का पैसा किसी और के account में चला गया वो reverse हो सकता है लेकिन cryptocurrency bitcoin में अगर किसी और के account में चला गया वहाँ reverse नहीं हो सकता जब तक वो खुद वापस ना करना चाहें आपको तो यहाँ बीच में कोई और agency involved नहीं है credit card के case में debit card के case में bank account के case में बीच में bank है वो देखेगा कि इसका पैसा इसके account में गलत चला गया तो वो reverse आ सकता है उसकी इच्छा के बिना इधर reverse नहीं आएगा उसकी इच्छा के बिना वो नहीं चाहे तो नहीं दे आप उखाड़ा लो क्या कर सकते हो यह bitcoin में ऐसा नहीं मैं बोल रहा अर्स उरक्षित है don't take me wrong मैं यह नहीं बोल रहा कि यह अर्स उरक्षित है लेकिन हुआ तो है दो-तीन दफा बड़ी hacking हुई है bitcoin के अंदर आगे भी हो सकती है bitcoin mining marketplace से nice hash से 70 million dollar की hacking हुई थी bitcoin की यह crypto currency exchanges और wallet से कहीं बार हुआ है बड़ा cyber attack हुआ था biggest bitcoin exchange marketplace mount gox पे इदर लफड़ा यह है कि अगर आपका पैसा चला गया तो सरकार आपके साथ में कहा से आएगी कोई ही नहीं बीच में कोई नहीं है यहां पे तो वो एक बड़ा issue हो सकता है ऐसा नहीं मैं कहा रहा हूँ है पर consider करना चाहिए मेरा काम है आपको खाली share करना there is no central government body which is guaranteeing your bitcoin so bitcoin का पैसा irreversible है गया तो गया आया तो आया on the other side it is backed up by government agencies and third party agencies ताकि वो वापस आने में आपकी मदद तो कर सकते है at least court में आप जा सकते है कोई legal अड़ाई लड़ सकते है अच्छा bitcoin के exchange में federal और government insurance program को involved you can't ensure your bitcoins लेकिन लगबग बाकी सारी investments का insurance किया जा सकता है तो एक insurance का risk भी था छोटा सा अब क्योंकि ये एक blind game है ना तो blind game में बहुत जादा लोग आ गए है तो जिस्तिन इसका price बहुत जादा गिरा आपको cash out करने में बहुत दिक्कत आ जाएगी उस समय cash out करते वक कोई और मिलेगा नहीं खरीदार इसका लेकिन दूसरी तरफ जो actual investment है वो कितना भी गिरता है उसकी cash out की संभावना फिर भी बनी रहती है चाहे बहले इस अस्ते में हो लेकिन cash out हो जाएगा कई लोगों को लग रहा होगा कि ये video bitcoin के खिलाफ है ये video bitcoin के खिलाफ नहीं है लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ जहां पे competition, calculation, prediction involved नहीं है जो बिल्कुली blind game चल रहा है उधर जाना हमेशा ठीक नहीं रहता मेरे विचार में investment in your cash can anytime crash but investment in your business and brain can give you highest gain अगर आप अपने business में invest करें उसकी growth bitcoin के मुकाबले कहीं जादा गुना हो सकती है ध्यान दीजेगा ये डाल्मिया, सिंगानिया, बर्मन, जिंदल, मुंजाल, गोइनका, मोदी, मितल, टाटा, बिल्डा, अम्बानी, अडानी, गोद्रेश, नंदा जितने बड़े परिवार है ये सब bitcoin में पैसा डाल के बड़े नहीं हुए ये अपने business में पैसा डाल करके बड़े हुए है आपको दो जगे पैसा जादा invest करना चाहिए एक आपके अपने business में और दूसरा आपके अपनी brain में यानि कि ये जो brain है ना जहां से सब कुछ आप सीखते हैं, जहां से सब कुछ आप बड़ा करते हैं और हाँ मेरा हमेशा मानना है अपनी earning में invest करने के साथ साथ अपनी learning के लिए भी थोड़ा amount save करके रखिए उसमें invest करिए क्योंकि अगर learning बड़ेगी तब ही आपकी earning बड़ेगी आईए live workshop में हमारे साथ question answer करिए मुझसे आ करके मिलिए मुझसे question करिए live workshop में इसी नमबर पर phone करिए